नमस्कार मैं हूँ तापस महरा, we the people of India का एक छोटा सा हिस्सा भारतिय समविदान को मानने वाला एक भारतिय नागरे अब दोस्तो इस वीडियो को बनाने का जो परपस है, जो मक्सद वो यह है दोस्तो मैं यहाँ पर अपील करना चाहता हूँ, विंती करना चाहता हूँ, दिल्ली के मानिय मुख मंते श्री अरविंद केजरिवाल जी से और विश्यो के चौथे सबसे बड़े रेल नेटवर्क इंडियन रेलवे से कि आप इस वीडियो के बाद में, इस वीडियो को देखने के बाद में कुछ उच्छित कदम उठाएं, जो कि काफी लोगों के लिए helpful हो सकता है, और दोस्तो इस वीडियो के जरी आपको भी awareness मि लेगी, दोस्तो इस वीडियो के माधियम से मैं आपको बताँगा कि दिल्ली जिसको हम दिलवालों का शेर कहते हैं, वो एक्चुल में डलालों का शेर है, जब भी आप रेलवे स्टेशन से उतरते हैं, रेलवे स्टेशन के आसपास होते हैं, आप परियाटन के लिए गए और वहाँ पर किस तरह दलाल आपको लूटने के लिए आ जाते हैं, किस तरह आप उनके बैकाओं में आ जाते हो, और मेरे साथ भी गटना हुई है, 28 जनवरी मैं भूल नहीं सकता हूँ, और मैं लिटरली मुझे दिल्ली जाने से नफरत होने लगी है, मेरे देश की अचीत कदम उठाए, चलिए आप फटापट से गटना पर आते हैं, कि आखिर मेरे साथ ऐसा क्यावत इसकी वज़े से मेरे को ये वीडियो बनानी पड़ रही है, तो 28 जनवरी मैं दिल्ली टू गवाटी जरनी कर रहा था, मैं जयपूर से आया, दिल्ली में मेरी ट्रेन थ चुकिए कि इसका refund हो चुका है, लेकिन जब आप ये बात करें होते हैं, तो आपके आसपास एक दलाल आपको सुन रहा होता है कान लगा के, और उनको आपकी जो emergency होती है, फिर आपकी urgency होती है, उसका अंदाज़ा लग जाता है, कि इसको इतना दूर जाना है, कहां रुके करी का फायदा उठा कर वो आपको जितना जल्दी हो सके, आपको फसाने की कौसिस करेंगे, तो दोस्तों जैसे ही मैं वहाँ पर एक आदमी मिर को बोला कि आरि टिकेट काउंटर नंबर एक पे चलिए, वहाँ पर आपका समादान हो जाएगा, तो वो मिर को एक नंबर काउ 200 रुपय अगर उपर लग रहे हैं, तो मैं करत बाँ सकता हूँ, अब दोस्तों यह मेरी विवेक हिंता थी, और एक्च्वल में मतलब मैं अपनी भी गलती मानता हूँ कि पड़ा लिखा होने के बावजूदी में इस चीज में फंस गया, लेकिन दोस्तों फिर भी मैं यहा पड़ेगा, तो मैं आपको बताता हूँ, उन्होंने मेरी टिकेट का आस्वासन दिया और उन्होंने मेरे से सबसे पहले वो पैसे लिए जो उन्होंने बोले थे, तो पैसे भी मैंने ऑनलाइन दे तो उन्होंने पास के किसी दो दुकान छोड़कर अपने ट्रांजेक्शन करवाए, वहां से मेरे को कैस मिला, वो भी कमिशन काट गए, फिर मैं उन्होंने दुक्तर में ले जाके पैसे दे दिये, उसके बाद में उन्होंने यहाँ पर एक घंटा लिया, मेरे को भार बैठने को बोला, और मेरी काफी बहस भी हुई कि मुझे आपर वरोसा निया आप देख सकते हैं, यहाँ पर यह B11, यह शीट नंबर यहाँ पर लिखा हुआ है, और इस तरह कि यह एक जाली नोट सामान है, क्योंकि इसका जो गलर होता है वो थोड़ा सा ज्यादे रैडिश होता है, और यहाँ पर आप देख सकते हैं साक्केंड टिकेट, एक्चूलि रेलवे प्रिशासन मिला हुआ है मैं इसमें कोई टिपड़ी नहीं करूँगा लेकिन जहां पर चार्टिंग हो चुकी है बोर्ड मतलब पूरी तरसे चार्ट लिस्ट आ चुकी है उसके बाद में वह कंफर्म टिकेट कैसे दे पा रहे हैं मुझे नहीं पता क्या वह मतलब उ दोस्तों जब मैं प्रियाग राज पहुंचा उसके बाद में मेरे पास रोने के लावा कुछ नहीं तो लिटरली बता रहा हूं मैं हतास हो गया मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा क्योंकि प्रियाग राज जाने के बाद मेरी आगली टिकेट कंफर्म थी नहीं और वहां पर अगले स्टेशन पर उतर जाईए फिर दोस्तों कुछ भी करके मैंने यहां पर जो आगे पेंट्रे वाले भाईया थे तो उनसे बोलके मैंने बोला कि सुबह 9 बजे तक मेरे को क्योंकि आधी रात मैं कहा हूं उतरू तो 9 बजे तक मैं उनको बोला कि अगले दिन 9 बजे त तो मैं आराम से उन्होंने मेरे को एक जगे देखे बिठवा दिया और थोड़ी रिक्वेस्ट करने के बाद मेरे को आरे पी इस सब ने बहुत सही हो किया कि उन्होंने मेरे को कुछ नहीं बोला और उसके बाद अगले दिन कटियार से मैंने अल्रेड उसी ट्रें की जो करता हूं कि यह दो मेरे साथ गटना गटी है इस तरह से फ्रॉड लोग आपके सामने करते होंगे रेलवे काउंटर पर आपको ऐसे लोग मिल जाएंग जो आपको कंफर्म टिकेट देने का जहां साथ देते हैं और इस तरह के अटना होने के बाद लोग अपने घरों तक प उन पर पावंदी लगाए जाए आप उनको भापे अभी जहां पर मेरे साथ फ्रॉड हुआ उसका तो मैं आपको बता रहा हूं कि किस जगह पर वो है तो यहां पर जो नियू डेली रेलवे स्टेशन प्लेटफॉर्म नंबर सोला के जस सामने जो गली जाती है वहीं पर ड कुछित कदम उठाएं और मैं तो चाहूंगा कि मुझे इस चीज का मुआवजा मिले हाला कि मेरी भी गल्तिक में जल्ली जासे मैं लेकिन फिर भी एक आम नागरिक होने के नाते मुझे इसका मुआवजा तो मिलना ही चाहिए इसके साथ में इंडियन रेलेवे सेंट्रल र छाना ना खाए इस तरह आप ये भी आनाउस करें भारतिये रेलेवे के टिक estas के अलावा कहें पर भी उचित के बाद कोई भी टिकेट नहीं मिल सकता है आप इस चीज की सावधानी बरते और दलालों के चक्कर में ना आएं आपकी लेंगवेज में जिस तरीके से बोल सकते हैं आप उचित यहां पर एक नोटिस बोर्ड पर यह नोटिस लगवाएं जिस तरह आप जेब कतर से सावधान लिखवा देते हैं उसी तरह इस इंची जो में भी आप एक बार पहल करें अब यह आपको लगरा होगा कि यह ऐसा कैसे पॉसिबल है लोग तो अपना काम धंदा करेंगे यह एक्चुली लूट मार काम धंदा नहीं होता है आपको अवेर करने के नाते यह एक बार करना चा अपतर के बाहर बैठे होंगे अपते आपको लुटवा रहे होंगे तो मैं इंडियन रेलवे से रिक्वेस्ट करता हूं कि प्लीज आप भी इस बात पर उचित कदम उठाएं और जो लोग यह वीडियो देख रहे हैं उनको मैं बोल रहा हूं कि आप इस वीडियो को जितन घटना हुई है देश में कहीं पर भी तो मुझे कमेंट बॉक्स में आप जरूर लिखें कि आपके साथ घटना कहां किस तऱेके से हुई अगर हम इस पर रोक नहीं लगाएंगे अगर हम खुद भी मिलकर इस पर काम कर सकते हैं अगर हम ही अवेर हो जाएंगे तो ऐसे लो जाई होगी आप इस तरह अगर आपका टिकेट कंफर्म है तो आप यातरा कीजिए नहीं है तो आप बाहर से टिकेट मत लीजिए आप रेलवे की किसी डिपार्टमेंट में जाके कहीं पर पता कीजिए या फिर कोई उचीत वियवस्ता कीजिए ताकि आपके पैसे बच सके त आप मेरी बात से सहमाते हैं तो जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे उनसे मैं कहना चाहूँआं कि आप भी जागुर्ट रहे और असपास जितने भी लोग उनको इस बारे में बताईए एंड मैं एक और बात कहना चाहूँआ कि यह वीडियो मैं ट्विटर पर डाल यहां पर टेक कर रहा हूं इंडियन रेलवे और श्रीमान अर्विंद केजरिवाल जी को आप इस पर उचित कदम उठाएं यह मेरी खास रिक्वेस्ट है आप से कि प्लीज आप इस पर कोई ना कोई कदम जरूर उठाएं और अगर आप ना भी उठाएं तो यहां पर कुछ स मैसेज का आप जल्दी से जल्दी जबाब देंगे इस वीडियो को जल्दी से जल्दी जबाब देंगे धन्यवाद